हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि पशु जुगाली नहीं कर रहा है, खाना नहीं खा रहा है, तो कौन से दो इंजेक्शन आपको ज़रूर लगवाने चाहिए यदि आपके पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो जाती है तो। और बहुत इस तरह के केस हैं जो आप देखने को भी मिल रहे हैं फील्ड के अंदर कि पशु एक तो खाना नहीं खाता है, एक जुगाली नहीं कर रहा है, सुस्सा बैठा रहता है, और जो दूध देने वाले पशु हैं उनमें दूध की मात्रा अचानक डाउन हो जाती है और फिर पशु खाना पीना छोड़ देता है। तो इस तरह की स्थिति में यदि आप उनका उपयोग करेंगे तो एक तो दूध देने वाले पशु में दूध की मात्रा पहले की तरह ले सकते हैं, साथ में पशु जो खाना जुगाली या सुस्त है उसको आप एक्टिव कर सकते हैं। कौन से इंजेक्शन आते हैं, उसके कितनी डोज देनी चाहिए, किस तरह की स्थिति हो जाए तो उनके साथ आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर आप क्या दे सकते हैं, आज की वीडियो के अंदर आपको पूरी डिटेल से बताया जाएगा। वीडियो जरूर लंबी हो सकती है लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। चैनल पर नए जुड़े हैं या पहली बार आए हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, यदि पशु कोई भी मौसम हो, यदि आप सर्दियों का मौसम चल रहा है उस स्थिति में यदि पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है तो भी आप उपयोग कर सकते हैं। यदि आपका पशु अदर स्टेट है जहाँ पर यदि इतनी सर्दी नहीं पड़ रही है उसकी वजह से पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है तो भी आप उपयोग कर सकते हैं। यानी किसी भी वेदर में या बदलते मौसम में आप उनका उपयोग कर सकते हैं। ऐसा होता क्यों है, पहले तो मैं बताता हूँ कि ऐसा कारण क्या है, क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं कि पशु जुगाली नहीं कर रहा है, खाना नहीं खा रहा है तो आप तुरंत जाकर के उन इंजेक्शन को लगा दें। पहले उनके सिम्टम्स भी जानें, उसका कारण भी जानें। कारण क्या है कि यदि आपके पशु ने बिल्कुल भी खाना पीना छोड़ दिया या किसी कारणवश यदि कोई इस तरह की दिक्कत हो गई या कोई यदि आपके पशु में बैक्टीरिया वायरल इन्फेक्टेड हुआ था पहले उसकी वजह से पशु ने छोड़ दिया, या यदि आपने जो कई तरह के जो इंजेक्टेबल यदि पशुओं को करवाएं, जैसे बैक्टीरिया वायरल इन्फेक्टेड पशु था उसमें कई तरह के एंटीबायोटिक इंजेक्शन यदि आपने उनको साथ में लगवाए हैं उसकी वजह से पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग कर सकते हैं। कहने का मतलब है कोई भी एंटीबायोटिक या कोई बड़ी बीमारी या कोई बैक्टीरियल डिजीज़, वायरल डिजीज़ या अदर डिजीज़ की वजह से यदि आपने अपने पशु का ट्रीटमेंट करवाया था उसके बाद में पशु ने इंजेक्शन लगने के बाद में बिल्कुल भी खाना छोड़ दिया है तो वहाँ पर आप उन इंजेक्शनों का उपयोग कर सकते हैं। और वैसे भी यदि आपके पशु ने यदि सिंपल स्थिति में जैसे अचानक पशु ने खाना छोड़ दिया है या जुगाली करना बंद कर दिया है या कम खा रहा है तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग कर सकते हैं। इसी के साथ यदि बहुत ही ज़्यादा तेज़ सर्दी पड़ रही है या बहुत ज़्यादा गर्मी या बहुत ज़्यादा बारिश जिसकी वजह से पशु स्ट्रेस में आ गए हैं, यानी तनाव में आ गया है, स्ट्रेस की वजह से कई बार पशुओं में जो दूध देने वाले पशु हैं उनमें दूध की मात्रा डाउन हो गई है खाना खाना खाते खाते बीच में, तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग वहाँ पर भी कर सकते हैं। बेटर रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा।
इसी के साथ साथ यदि आपके पशु में जिस प्रकार से लीवर से संबंधित कोई दिक्कत है, यानी लीवर से संबंधित कोई दिक्कत हो गई है, वहाँ पर भी आप उन इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। या कोई भी कारण नहीं हो, पशु का टेम्परेचर नॉर्मल है, उसकी वजह से यदि पशु में फिर खाना पीना छोड़ दिया है तो भी आप उसका उपयोग कर सकते हैं। इसी के साथ साथ कई इस तरह के एरिया हैं, वहाँ पर यदि पशुओं को जिस प्रकार से कई विटामिन एंड जो एलिमेंट्स हैं उनकी डिफिशिएंसी की वजह से पशु में इस तरह की दिक्कतें हो गई हैं तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग अपने पशु में करा सकते हैं। देखो, मैंने जितने जो आपको बताएं ये कारण इस तरह की स्थिति देखने को मिले तो आप उपयोग कर सकते हैं। सिम्टम्स हैं कि पशु खाना पीना छोड़ देता है, जुगाली करना बंद कर देता है, पशु का टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है, थोड़ा टेम्परेचर बढ़ा हुआ है तो भी आप उन इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। टेम्परेचर नॉर्मल है या उससे घटा हुआ है, नीचे गया हुआ है तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग कर सकते हैं। यानी किसी भी स्थिति में आप उनका उपयोग कराया जा सकता है। तो इसके लिए आपको कौन से ऐसे इंजेक्शन का उपयोग करना चाहिए? देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि उस तरह के केस में आपको एक तो Sodium Acid Phospate इंजेक्शन जो इंजेक्शन आता है, Urimin injection, Urimin injection का उपयोग इस तरह के केस में अपने पशुओं में अपने वेटरनेरियन से ज़रूर करवाना चाहिए यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है तो। जिसके अंदर Sodium Acid Phospate साल्ट होता है, ये पशु में इंडाइजेशन से संबंधित, सिंपल इंडाइजेशन संबंधित या अदर कोई दिक्कत है उन पशुओं के लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट पशु में देता है। यदि आपने पशु में इस तरह की जो मैंने दिक्कतें बताई हैं वहाँ पर sodium acid phos sodium acid phosphate जो Urimin injection आता है उस इंजेक्शन का उपयोग आप अपने पशु में करा सकते हैं। देखो, इस इंजेक्शन की डोज यदि बड़े पशुओं में आप 15 ml से लेकर के 20 ml इंट्रामस्कुलर व इंट्रावीनस आप इस इंजेक्शन का उपयोग अपने पशु में करवाया जाता है, जो कि पशु में यदि खाना पीना जुगाली नहीं करा, जो भी मैंने दिक्कतें बताई हैं उस तरह की सभी तरह की दिक्कतों में आप ये इंजेक्शन लगा करके पशुओं को इलाज आप आसानी से कर सकते हैं। तो ये इंजेक्शन भी आप उन पशुओं को ज़रूर लगाएं। इनके साथ आपको एक दूसरा इंजेक्शन लगाना है। वह इंजेक्शन यदि पशु में यदि आप उपयोग कराएंगे तो किसी भी तरह की जो दिक्कतें हैं पशु में इंडाइजेशन से संबंधित या लीवर से संबंधित या अदर कोई दिक्कतें पशु में देखने को मिलती हैं तो उसमें भी फायदा करेगा। साथ में कई दिनों से बीमार पशु है तो वहाँ पर भी हेल्प करेगा। साथ में जो दूध पशु का कम हो जाता है वहाँ पर भी कंट्रोल करता है। जो पशु खाना पीना नहीं करते हैं, कमज़ोर हो जाता है, तो उसकी कमजोरी में उबारने भी उस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है यदि आपको बेस्ट रिजल्ट लेना है तो। तो कोई इस इंजेक्शन के साथ इंजेक्शन आता है, जिस तरह से एक Dozliv Dozliv injection आता है जो आपको दिख रहा है केरस का Dozliv injection. ये Dozliv injection आता है, ये इंजेक्शन आप आपको उपयोग करना है। इसके अंदर साल्ट आता है एल कैरिंटाइन। ये इंजेक्शन पशु के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। इस तरह की दिक्कत में यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत हो जाती है तो वहाँ पर आप इस इंजेक्शन का उपयोग अपने पशु में ज़रूर करवाएं।
देखो ये इंजेक्शन आता है, इस इंजेक्शन का उपयोग करेंगे तो बेटर रिजल्ट मिलेगा। ये इंजेक्शन की डोज होती है एक एम एल पर 40 K G body weight, intramuscular व इंट्रावेनस, यानी दोनों रूट से ये इंजेक्शन लगता है। यानी जिन पशुओं का वजन 400 के जी है तो आप इस 10 एम एल इंजेक्शन का उपयोग पशुओं में करा सकते हैं। यानी बड़े पशु हैं उनमें आप 10 एम एल आप दोनों रूट से आप इस इंजेक्शन का उपयोग अपने पशु में करवाया जाता है। ये इंजेक्शन यदि पशु जब तक ठीक नहीं होता है तब तक आप इस इंजेक्शन का उपयोग पशुओं में करवाना चाहिए। जब तक ठीक का मतलब है कि यदि आपको बेस्ट रिजल्ट लेना है तो आप लगातार 2 से 3 दिन लगातार उन पशुओं को ये दोनों इंजेक्शन आपको उपयोग करने हैं। कहने का मतलब है कि आपको ये इंजेक्शन है, मीडियम साइज के पशु हैं उनमें 5 एम एल, उससे छोटे हैं 2 से 3 एम एल। इसी तरह से जो Sodium Acid Phospate इंजेक्शन आता है, इन दोनों इंजेक्शनों का उपयोग आप साथ में करा सकते हैं। ये एक साइड में आप ये इंजेक्शन लगा सकते हैं और एक साइड में आप ये इंजेक्शन लगवा सकते हैं। दोनों इंजेक्शनों को आप साथ में लगवा करके लगातार 2 से 3 दिन इस तरह की दिक्कतें हो जाती हैं तो आप अपने पशु में प्रयोग करें। और साथ में यदि आपको जिस प्रकार से इंजेक्शन सीपीएम है वह आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर आप सीपीएम इंजेक्शन का भी उपयोग कर सकते हैं। या कई बार यदि पशुओं में यदि इस तरह की दिक्कतें हैं, जिस तरह से कई बार पशुओं का टेम्परेचर बढ़ गया है तो आपको टेम्परेचर कंट्रोल करने वाले जो इंजेक्शन आते हैं उन इंजेक्शनों को लगा करके साथ में, यानी कहने का मतलब है कि यदि पशु खाना पीना नहीं कर रहा है, जुगाली नहीं कर रहा है, कई दिनों से यदि बीमार है तो इस तरह की दिक्कत है इंडाइजेशन से संबंधित या मेटाबॉलिज्म से संबंधित दिक्कतें यदि आपके पशु में हो चुकी हैं तो उस स्थिति में आप इन इंजेक्शनों का उपयोग अपने पशुओं में करा सकते हैं। ये इंजेक्शन यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है तो भी सेफ है, दूध देने वाला पशु है, नॉन प्रेग्नेंट है, सभी तरह के लिए सेफ है। नहीं, इन जो ये इंजेक्शन लगाते हैं इनका असर पशुओं के दूध में आता है। कहने का मतलब है कि ये किसी भी एंगल से पशुओं के लिए कोई भी नुकसानदायक करने वाले इंजेक्शन नहीं है। यदि आपको बेस्ट रिजल्ट लेना है तो 2 से 3 दिन या 3 से 4 दिन आप कंटिन्यूटी आप इन इंजेक्शनों का उपयोग अपने पशुओं में करवाया जा सकता है। तो अब आप अच्छी तरह से समझ गए हो कि इंजेक्शन कौन से हैं, कितने डोज देने चाहिए। और अदर यदि बीमारी है उन पशु में यदि अदर इंजेक्शन लगा रहे हैं तो उनके साथ भी आप इन इंजेक्शनों का उपयोग कराया जा सकता है। बेस्ट इंजेक्शन है दोनों। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की नॉलेज वीडियो आपको चैनल पर ऐसे ही मिलती रहेंगी। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।